Hello everyone, good evening. <clears throat> Session काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, बातें कम करेंगे, काम पे ज्यादा आएंगे, वक्त बचा नहीं है। उनतीस और तीस कल आपके पास दो दिन है। आज क्वेश्चन बैंक भी मिल गया, आज रात बैठ के पूरा क्वेश्चन बैंक कंप्लीट करो। तुम लोगों को गवर्नमेंट स्कीम की भी ये थी कि सर गवर्नमेंट स्कीम बता दीजिए, गवर्नमेंट स्कीम तो अपडेटेड भी करेंगे, रिसेंट की भी कर लेंगे, और भी अभी तो मेरे पास तीन क्लासेस और बाकी ताबड़तोड़ बैटिंग करेंगे। और सच बता रहा हूं दोस्त, मजा आ जाएगा इकतीस तारीख के एग्जाम के बाद। आप लोगों से बस गुजारिश रहेगी, इस वीडियो के लिंक को कॉपी करिए, मैक्सिमम जितना आप लोग शेयर कर सकते हैं मेरे भाई प्लीज इसे शेयर करना स्टार्ट करेगा। जितना आप लोग फटाफट शेयर कर सकते हैं ना, इसे शेयर करना स्टार्ट करें, ताबड़तोड़ बैटिंग स्टार्ट करते हैं। ओके, <clears throat> एक बार प्यार से बोलिए राधे, ठीक है, जय श्री राधे। प्रभु आज बढ़िया करिएगा, ठीक है। चलते हैं, जितनों भी जितने भी नए बच्चे आए जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे भाई, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, नोटिफिकेशन बेल पे प्रेस करिएगा। कल सुबह के सात बजे के सेशन में भी ताबड़तोड़ बैटिंग करेंगे। अभी कंटेंट बना नहीं है, रात भर बैठ के बनाएंगे। सुबह सात बजे के सेशन में भी ताबड़तोड़ बैटिंग चलेगी। Even mains cracker second of November से बैच स्टार्ट हो रहा है, इस बैच में एडमिशन लीजिए। ये आपका मेंस का आईबीपीएस और आरआरबी दोनों का टारगेट करेंगे, Clerk and Clerk and PO दोनों का, और इवन आरबीआई का भी टारगेट है इस बैच में। व्यू ऑफर में जाके कोड इस्तेमाल करना वाई वन सिक्स एट, आपको यहाँ पर बहत्तर परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। इवन टेस्ट सीरीज भी यहाँ पर आईबीपीएस पी और Clerk की आप लोग दे सकते हैं, वाई वन सिक्स एट कोड इस्तेमाल करेगा कुछ भी परचेज करने के लिए। अब जरा ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनना मेरे दोस्त, <clears throat> ध्यान से। Okay, Union Cabinet chaired by Prime Minister Shri Narendra Modi has given its approval to rename Kolkata Port as the Shyama Prasad Mukherjee Port. One of the most important news. देखिएगा एग्जाम में देखेंगे इकतीस को आप, ये लिखा आएगा कि किस पोर्ट का नाम बदलकर श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट किया गया। कोलकाता पोर्ट का नाम बदलकर श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट किया गया। कोलकाता किस नदी के किनारे बसा? हुगली नदी के किनारे कोलकाता बसा हुआ है। और कोलकाता में अभी हाल ही में दोस्त एक लाइब्रेरी ओपन की जा रही है, उस लाइब्रेरी का नाम क्या है? लाइब्रेरी ओपन की जा रही है वेस्ट बंगाल के कोलकाता में, एक लाइब्रेरी ओपन की जा रही, चलती फिरती लाइब्रेरी रहेगी, उसका नाम क्या फटाफट बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट दोस्त हर्षवर्धन साहब की बात करते हैं, जो कि health and family welfare minister, इन्होंने थैलेसीमिया बाल सेवा योजना का सेकंड फेज लॉन्च किया है। दो हज़ार सत्रह में लॉन्च हुई थी योजना। इसका ये जो थैलेसीमिया बाल सेवा योजना है, इसका सेकंड फेज किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो आंसर बनता हर्षवर्धन साहब के द्वारा। तो जो थैलेसीमिया पेशेंट है, जितने भी अंडर प्रिविलेज्ड थैलेसीमिया थैले थैलेसेमिक पेशेंट है, ओके, अंडर प्रिविलेज जितने भी थैलेसेमिक पेशेंट है, उन सभी के लिए थैलेसीमिया बाल सेवा योजना, एग्जैक्ट नाम पूछा जाएगा एग्जाम में, किस योजना को लॉन्च किया गया, तो थैलेसीमिया बाल सेवा योजना का दूसरा चरण health and family welfare minister के द्वारा किया गया था। ओके, जो कोलकाता में लाइब्रेरी ओपन हो रही है, tram library, okay, tram library कहां पर हो रही है? वेस्ट बंगाल के कोलकाता में। क्लियर है मेरे दोस्त इतना?
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला देखिएगा। Union Minister of State for Agriculture Purushottam Rupala has launched rupees ten thousand crore NCDC Ayushman Sahakar fund. भाई इंपॉर्टेंट है ये वाला, NCDC Ayushman Sahakar fund. NCDC Ayushman Sahakar fund किसके द्वारा लॉन्च किया गया था मेरे दोस्त? पुरुषोत्तम रूपाला के द्वारा, पुरुषोत्तम रूपाला के द्वारा, जो कि आपके agriculture minister of state agriculture है, इनके द्वारा एनसीडीसी आयुष्मान सहकार फंड लॉन्च किया गया for creation of the health care infrastructure by cooperatives. भाई ध्यान से सुनना, एग्जाम में इसका कॉर्पस पूछेगा, दस हजार करोड़ रुपए का, मतलब कॉर्पोरेट कोऑपरेटिव मतलब यूं कहेंगे for the creation of the health care infrastructure, health care infrastructure के को बनाने के लिए कोऑपरेटिव्स के द्वारा दस हजार करोड़ रुपए का एक फंड फंड लॉन्च किया गया पुरुषोत्तम रूपाला के द्वारा। इस फंड का नाम क्या? एनसीडीसी आयुष्मान सहकार फंड। क्लियर है भाई? क्लियर है इतना? क्लियर है? नेक्स्ट देखिएगा अगला, ध्यान से सुनिएगा। Double Asian Games medalist equestrian Fouad Mirza, ये इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं इसको लेकर आया, थोड़ा पुराना है बट इंपॉर्टेंट है। Fouad Mirza officially become first Indian to qualify for the Tokyo Olympic. Tokyo Olympic के लिए क्वालिफाई होने वाले फर्स्ट इंडियन का नाम क्या है, जो कि इक्वेस्टेरियन है, घुड़सवार है, इनका नाम है फाउद मिर्जा। फाउद मिर्जा, ये नाम याद रखना, जहां तक मुझे याद आ रहा है एसएससी में क्वेश्चन आ भी चुका है ये वाला। अच्छा एक चीज और, अर्जुन अवार्ड 2020 एक और घुड़सवार को दिया गया, एक और इक्वेस्टेरियन को दिया गया। उस इक्वेस्टेरियन का नाम क्या है जिनको अर्जुन अवार्ड 2020 दिया गया, उन इक्वेस्टेरियन का नाम क्या है जिनको अर्जुन अवार्ड 2020 दिया गया? अजय सावंत, अजय अनंत सावंत, अजय सावंत मेरे दोस्त, ये नाम याद रखना है आपको, सावंत साहब, इनको अर्जुन अवार्ड 2020 दिया गया है और अर्जुन अवार्ड में इनामी राशि बढ़ाकर पंद्रह लाख रुपए कर दी गई है, फिफ्टीन लाख रुपीस कर दी गई है। ठीक है दोस्त, ठीक है। नेक्स्ट देखना, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना फर्दर तीन साल के लिए इकतीस मार्च 2023 तक बढ़ाई गई। यह बहुत इंपॉर्टेंट है, जरा इसके बारे में मैं तुम्हें डिटेल में समझाऊंगा। इस योजना से क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाएंगे। ये जो योजना है ये प्रधानमंत्री वय वंदना योजना, पहले तो अपने को छोटा कर लूं मैं, हम्म, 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 ध्यान से सुनना मेरे भाई। सबसे पहले इस इस योजना से बैक टू बैक एग्जाम में क्वेश्चंस बने थे। पीएमवीवीवाई प्रधानमंत्री वय वंदना योजना। अगर आपके घर में कोई व्यक्ति जिनकी उम्र 60 वर्ष कंप्लीट है तो उनके लिए पेंशन योजना है। इस पेंशन योजना की जो लास्ट डेट थी इनरोल कराने की, it was March thirty first 2020, बट अब इसको तीन साल फर्दर एक्सटेंड कर दिया गया है, मार्च इकतीस दो हजार तेईस इसकी लास्ट डेट हो गई है। वही मैंने आपके सामने लिखा था, इसकी जो लास्ट डेट हो गई है मार्च इकतीस दो हजार तेईस हो गई है। इस योजना से रिलेटेड आपको एक चीज याद रखनी है, इसमें जो इंटरेस्ट मिल रहा है इट इज 7.4%, 7.4% इसमें ब्याज मिल रही है। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना एक पेंशन स्कीम है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा अनाउंस की गई थी उन सीनियर सिटीजन के लिए जिनकी उम्र 60 वर्ष या उससे ज्यादा है। तो यहां पर बोला गया है कि मिनिमम एंट्री एज है 60 इयर्स कंप्लीटेड होना चाहिए, मैक्सिमम एंट्री एज की कोई लिमिट नहीं है। यहां पर पॉलिसी का टर्म है 10 साल का और इन्वेस्टमेंट लिमिट है 15 लाख रुपए पर सीनियर सिटीजन। मतलब फॉर एग्जांपल ये आशीष गौतम है और ये 60 वर्ष कंप्लीट हो जाता है, तो ये क्या करेगा, 15 लाख रुपीस 10 ईयर के लिए लॉक करेगा इस योजना के अंतर्गत। 10 साल के लिए, 10 साल के लिए 15 लाख रुपए लॉक कर देगा। 10 साल के बाद आशीष को अपने 15 लाख रुपए वापस मिल जाएंगे। सर क्या मतलब है, आपने 10 लाख रुपए अभी जमा कर दिए, वो 10 साल के बाद आपको वापस मिल जाएंगे? हाँ मेरे भाई मिल जाएंगे। तो हर साल क्या मिलेगा, हर साल आपको 7.4% की दर से ब्याज मिलेगी। एक लाख ग्यारह हजार, एक लाख ग्यारह हजार, एक लाख ग्यारह हजार, एक लाख ग्यारह हजार कब तक मिलेगी? 10 साल तक मिलेगी। 10 साल के बाद आपको आपके 15 लाख रुपए वापस हो जाएंगे, योजना खत्म मेरे भाई। तो इसका जो पीरियड है वो 10 साल का है। मैक्सिमम परचेस प्राइस 15 लाख रुपए, मैक्सिमम एंट्री एज कोई नहीं है, 70 80 75 जब तक काम चले तब तक मेरे भाई। मिनिमम यहां पर 60 वर्ष है। इस योजना में बोला गया है कि 3 साल के बाद, इस योजना के 3 साल कंप्लीट होने के बाद, अगर आप आज योजना लेते हो तो 3 साल जब कंप्लीट हो जाएगी उसके अगेंस्ट में आप लोन भी ले सकते हो। और लोन कितना मिलेगा, परचेज प्राइस का 75%। 70 साल बाद इंसान पैसों का अचार डालेगा। अबे मेरे भाई प्रशांत साहू, मतलब वही वाली बात होती है यार कि आधी रोटी पे दाल लोगे फैलेगी ना, है 70 साल के बाद अचार क्यों डालेंगे, 70 साल के दौरान अचार डालेंगे ना। हर साल दे तो रहे एक लाख ग्यारह हजार रुपए, 15 लाख रुपए तू बैंक में रखेगा। फॉर एग्जाम्पल तेरी बात मैं करता हूं, 60 साल का तू हो गया, 15 लाख रुपए बैंक में जमा कर दे, ठीक है, कितनी ब्याज मिलेगी, 3% ब्याज मिल रही, 3 रुपए सैकड़े के हिसाब से ना, यही तो मिल रही तेरे को ब्याज मिल रही, तीन रुपए, तीन परसेंट, वो भी पर एनम ब्याज मिल रही है। और अगर एफडी भी करा देगा तो 5.6% मिल रही है। यहां पर तेरे को 7.5% इंटरेस्ट मिल रही है, 7.5% इंटरेस्ट। हर साल तेरे को एक लाख ग्यारह हजार रुपए मिलेंगे, हर साल एक लाख ग्यारह हजार, एक लाख, उससे अचार डालना। 10 साल के बाद 15 लाख रुपए लेके कंपनी डाली हो अचार की, वापस मिल जाएगा पूरा का पूरा पैसा। क्या बात करता है यार। और देख फायदा देख, 3 साल के बाद क्या होगा ना, पॉलिसी टर्म जैसे ही 3 साल का हो जाएगा, 10 साल का पॉलिसी टर्म नहीं, 3 साल का पॉलिसी टर्म हो गया ना पूरा, तो तू क्या कर सकता है, अपने परचेज प्राइस का 75% उसके अगेंस्ट में लोन ले सकता है, ठीक है। और इसके लिए क्या है कि जो life insurance corporation of India है ना, उसको होलसोल रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई इस स्कीम को ऑपरेट करने के लिए।
समझ में आया मेरे दोस्त? अब जरा ध्यान से सुनना, एक और इंपॉर्टेंट, सरेंडर वैल्यू क्या है? फॉर एग्जांपल सर, इस दौरान जैसे ये व्यक्ति है, पॉलिसी टर्म के दौरान 10 सालों के दौरान अगर ये जीवित है तो पूरा अमाउंट मिलता रहेगा, 10 साल के बाद उसको ये अमाउंट भी मिल जाएगा। लेकिन सर पॉलिसी टर्म के दौरान भाई चला गया, उस केस में क्या होगा सर? पॉलिसी टर्म के दौरान चला जाएगा तो जो इसने नॉमिनी बना रखा होगा उसको मेरे दोस्त यहां पर पूरा का पूरा पैसा वापस मिल जाएगा, पॉलिसी खत्म, पैसा मिल जाएगा जो इसने यहां पर परचेज प्राइस रहा होगा और उस वक्त तक की ब्याज मिल जाएगी। प्लस इसके अलावा अगर कोई व्यक्ति चाहता है कि उसकी पत्नी या उसका पति, अगर पत्नी औरत ने लिया है तो मेरे भाई पति, और अगर आदमी ने लिया है तो उनकी पत्नी, अगर इन दोनों में किसी की क्रिटिकल बीमारी होती है तो उस केस में इस पॉलिसी को भी ब्रेक किया जा सकता है। बट उस केस में सरेंडर वैल्यू कितनी है? 98%। सरेंडर वैल्यू कितनी? 98%। ये कुछ क्वेश्चन जो एग्जाम का पार्ट बनेंगे, इसे याद रखना है। क्लियर है भाई? ठीक है, नेक्स्ट देखना जरा ध्यान से सुनना भी। पहला वाला पॉइंट हो गया, ये वाला अपन का कंप्लीट, वापस आ जाते हैं। Union cabinet approved the mission Karmayogi, ये वाला कंप्लीट हो गया। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना को 3 साल के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। यूनियन कैबिनेट ने अभी मिशन कर्मयोगी लॉन्च किया है, किस चीज के लिए? अभी हम लोग देख रहे हैं कि भाई सरकार क्या कर रही है, जॉब से पहले ही आपको स्किल करने का काम कर रही है, लेकिन सरकार ने मिशन कर्मयोगी बड़ा बढ़िया किया है। इसका पर्पज ये है कि पोस्ट जॉब भी भाई साहब आप लोगों को यहां पर अपडेट किया जाएगा, आपके स्किल पे डेवलपमेंट पे काम किया जाएगा। तो यही है mission Karmayogi, national programme for civil services capacity building. तो जितने भी सिविल सर्वेंट होंगे उन सभी का मेरे दोस्त डेवलपमेंट करने के लिए, उन सभी के लिए यहां पर ये प्रोग्राम लेकर आए, national programme for civil services capacity building, national programme for civil services capacity building, mission Karmayogi इसका नाम है। It is mean to be comprehensive post recruitment reform for of the centre's human resource development. जो केंद्र की ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, जो भी कर्मचारी हैं उन सभी के रिफॉर्म के लिए, ओके, उस ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट के रिफॉर्म के लिए पोस्ट रिक्रूटमेंट रिफॉर्म प्रोग्राम लेकर आए जिसका नाम है mission Karmayogi. To cover the 46 lakh central employ, केंद्र सरकार के 46 लाख एम्प्लॉय को कवर करने के लिए आने वाले 5 सालों में 2020-21 से शुरू करते हुए 510 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे, 510 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। क्लियर है भाई? इतना इतना क्लियर है सभी के? कितने करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे सर? 500। सर यहां पर कितने खर्च किए? 510 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। और Karmayogi programme will be delivered by the, Karmayogi programme will be delivered by the setting up integrated government online training Karmayogi platform, I got, मतलब integrated government online training Karmayogi platform बनाकर ये मेरे दोस्त कर्मयोगी प्रोग्राम को डिलीवर किया जाएगा, इसे याद रखना है।
ठीक है, क्लियर है? सेशन बहुत जोर का आज का मेरे भाई, मिस मत कर देना, ठीक है। एक एक नंबर बनेगा यहां से। <clears throat> Union cabinet approved FDI policy in defence sector, जो कि अलाउ करेगा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। तुम लोगों को पता है विदेशी निवेश भारत में आ रहा है सर, बहुत जोर से आ रहा है विदेशी निवेश। एफडीआई के मामले में मेरे दोस्त भारत भी कहीं पीछे नहीं है। तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं, डिफेंस सेक्टर में कितना कर दिया गया सरकार के द्वारा, तो ये कर दिया गया 74% ऑटोमेटिक रूट से। ऑटोमेटिक रूट और गवर्नमेंट अप्रूवल रूट क्या है मेरे दोस्त, वही रूट है। ऑटोमेटिक मतलब ऑटोमेटिक इतना है कि इतने तक निवेश लाओगे कोई अप्रूवल की जरूरत नहीं है। इससे ज्यादा का निवेश करना चाहते हो तो सरकार से पूछना पड़ेगा, ये बेटा सरकार सुनो ना, क्या हम कर ले, तो वो कहेंगे नहीं बेटा नहीं करो तो नहीं करोगे। अगर उन्होंने बोल दिया कर ले तो कर ले मेरे भाई। मतलब कि एफडीआई के दो रूट हैं, एक ऑटोमेटिक रूट और एक गवर्नमेंट अप्रूवल रूट। तो government approval limit automatic route तक एक लिमिट तक होता है, उससे ज्यादा अगर निवेश करना तो सरकार से अप्रूवल लेनी पड़ेगी, ठीक है। तो डिफेंस सेक्टर में जो 74% एफडीआई किया गया है वो ऑटोमेटिक रूट से किया गया है, लेकिन इसमें एक क्लॉज और जोड़ दिया, new policy has a national security clause as the condition. National security clause क्या है कि इस केस में क्या है, वो सरकार स्क्रूटनी करा सकती है, पूरी जांच पड़ताल करा सकती है, ठीक है। ऑटोमेटिक रूट के थ्रू बोल तो दिया कि 74% तक निवेश करोगे, लेकिन सरकार ने यहां पर नेशनल सिक्योरिटी क्लॉज भी रखा। भाई डिफेंस की बात है ना, ऐसे वैसे थोड़ी डिफेंस की बात है, तो इन्होंने नेशनल सिक्योरिटी क्लॉज रख दिया, बोल दिया कि हम लोग स्क्रूटनी वगैरह भी करा सकते हैं, ठीक है। इतना क्लियर है दोस्त? नेक्स्ट दोस्त जरा ध्यान से देखना, अगला वाला जो यूनियन कैबिनेट है उसने अभी यहां पर जून 2020 में भारत सरकार के बीच में कनाडा के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ था, उसके बारे में अवगत कराया है। तो यहां पर जो भारत का जोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है और जो कनाडा की नॉट फॉर प्रॉफिट कॉर्पोरेशन है आई बॉल, इसके बीच में एक एग्रीमेंट हुआ है। तो भारत का जोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और आई बॉल कहां का है, international barcode of life, sir ये कनाडा का है, जिसके बीच में समझौता हुआ। तुम्हें सिर्फ इतना याद रखना है कि इंडिया के zoological survey of India, India के zoological zoological survey of India और इंटरनेशनल बारकोड ऑफ लाइफ के बीच में समझौता हुआ। और ये जो आई बॉट है ये किस देश का है, कनाडा। ओके, कनाडा का है ये। कनाडा जिसकी कैपिटल ओटवा है, करेंसी डॉलर चलती है, डॉलर यहां पर मुद्रा चलती है। इस वाले को देखना जरा ध्यान से, जो ये वाला है, अडानी भाई को यहां पर तीन एयरपोर्ट दे दिए गए हैं, अडानी भाई को तीन एयरपोर्ट दे दिए गए हैं और तीन एयरपोर्ट का रखरखाव करेंगे मेरे दोस्त काफी वक्त तक। तो ये जो यूनियन कैबिनेट है इसने अभी हाल ही में तीन एयरपोर्ट दे दिए, लीज आउट कर दिया, किराए पे दे दिए। कितने एयरपोर्ट? तीन। कौन कौन सा? Jaipur, Guwahati, Thiruvananthapuram airport of airport authority of India. तो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के सर अक्टूबर का क्वेश्चन बैंक 300 का, ये देखो ये भाई अपना मजाक कर रहा है यार, मतलब अरे 31 तारीख के बाद तू यार पढ़ियो, अभी मत पढ़, 31 तारीख के बाद पढ़ियो तू। एक तारीख को SBI का एग्जाम है ना, 31 के बाद तेरे लिए अलग से एग्जाम होगा, उसमें पढ़ियो तू यार, ऐसी बात कर रहा है, है मतलब ऐसी। सर आपको नींद नहीं आती है क्या? अरे यार तुम लोगों के ख्वाब इतने बड़े हैं और मैं अगर सोने लगूं तो फिर कैसे तुम लोगों के ख्वाब पूरे होंगे? टेंशन ना लो, कुछ नींद त्यागने भी जरूरी है, कुछ जगह त्याग भी जरूरी है यार। बहुत लोगों ने बहुत त्याग किया, अगर उनमें हम थोड़ा चंद त्याग कर लेंगे तो क्या दिक्कत आ जाएगी, ठीक है। समझ मेरे भाई, मैंने 300 एमसीक्यू अभी थोड़ी देर पहले दी, उसको भी 6000 बच्चा देख चुका है, ठीक है। ये सेशन 11 बजे स्टार्ट हुआ, उससे पहले 10:15 था। अब जरा सुन लो, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के 3 एयरपोर्ट अडानी भाई के पास चले गए। मुझे सिर्फ इतना बता दो कितने सालों के लिए, कितने सालों के लिए गए, इसमें लिखा हुआ नहीं है, कितने सालों के लिए गए फटाफट बता दो, कितने सालों के लिए, कितने सालों के लिए गए फटाफट बताओ। एक एक चलो ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते, ध्यान से सुनना अगला। तुम लोग बताओ कितने सालों के लिए गए हैं, जरा इस वाले को देखना। यूनियन कैबिनेट ने अभी अप्रूव किया कैपिटल इन्फ्यूजन ऑफ 12,450 करोड़ रुपए तीन public sector general insurance company में। एक तो है ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी, दूसरी है नेशनल इंश्योरेंस कंपनी और तीसरी है यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस कंपनी। इसमें 12,400 करोड़ रुपए इन्फ्यूज किए जाएंगे। अभी तुरंत की तुरंत तो 3,475 करोड़ रुपए रिलीज कर दिए, बाकी का रिमेनिंग भी कर दिया जाएगा। इसके साथ साथ इन्होंने ये कहा कि इनकी ऑथोराइज कैपिटल को भी बढ़ा दो, भैया बढ़ा दो, तो एनआईसीएल की ऑथोराइज कैपिटल कर दी गई 7,500 करोड़ रुपए और यूआईआईसीएल और ओआईसीएल की ऑथोराइज कैपिटल कर दी गई 5,000 करोड़ रुपए रेस्पेक्टिवली। इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना मेरे दोस्त, ठीक है। अच्छा अच्छा, इसमें एक चीज देखनी पड़ेगी मेरे दोस्त, इन दोनों की पांच पांच हजार करोड़ कर दी गई, इसकी एनआईसीएल की सात हजार, that of N two rupees पांच करोड़ रिस्पेक्ट। अच्छा ठीक है, एनआईसीएल की साढ़े सात हजार करोड़ रुपए और यूआईआईसीएल और ओआईसीएल की पांच पांच हजार करोड़ रुपए यहां पर कर दी गई है, ठीक है मेरे भाई। सर 99 साल, कोई बोला 40 साल, सर इतनी रात को क्यों सुबह लेते ना सर? यार सुबह 3 क्लासेस ले चुका हूं ना, ये चौथी इसलिए टाइम लिया है। जरा इसका यार एक बार मेरे को क्रॉस चेक करना है इस वाले को, ठीक है, इसको होल्ड करना, क्रॉस चेक करके मैं कल 12 बजे वाले सेशन में एक और बताऊंगा इसे। कैबिनेट अप्रूव जब लिख रहा था तब उस टाइम पे इतना गौर नहीं किया कि 5000 करोड़ किसका है, यहां पर कहीं मेंशन नहीं हो पा रहा, बट अभी मैं बोल नहीं रहा क्योंकि एक एक नंबर की कीमत है, इसको होल्ड करना, ठीक है, इस वाले को होल्ड करना। अभी 12 बजे के सेशन बताऊंगा। ये वाला बहुत अच्छा न्यूज है, इसमें से देखो अभी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी नई वाली अप्रूव की गई कैबिनेट के द्वारा, उसमें बोला है कि gross enrolment ratio in higher education को बढ़ाकर 2035 तक कितना किया जाएगा, 50% एग्जाम में आएगा ये वाला। 2035 तक ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो को हायर एजुकेशन में बढ़ाकर कितना किया जाएगा? As per national education policy 2020 का इस 50% किया जाएगा। और 3.5 करोड़, साढ़े तीन crore seat to be added in higher education, higher education में साढ़े तीन करोड़, साढ़े तीन करोड़ सीट को भी ऐड किया जाएगा। 50 साल, 50 साल, ठीक है, 50 साल, 50 साल, 50 साल, 50 साल। Airport will be leased for development, operation, maintenance on triple P model for 50 years, he said. 3 airport are a part of the 6 airport won by Adani Group. Okay, तो भाई हार्दिक शुक्रिया मेरे भाई। हार्दिक भाई कह रहा है कि 50 साल के लिए लीज पे दिए गए हैं, दोनों पांच पांच हजार करोड़ है, पांच ओके, ये पांच पांच हजार करोड़ के लिए बोल रहे हैं और ये साढ़े सात हजार। एक बार और क्रॉस वेरीफाई कर लेंगे ना कल। नेक्स्ट देखना, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने डिसाइड किया है कि वो नेक्स्ट जनरेशन ट्रेजरी एप्लीकेशन पर जाएगा। ओके, मूव करेगा किस पे? नेक्स्ट जनरेशन ट्रेजरी एप्लीकेशन पे for managing the country's foreign exchange and gold reserve. तो भारत का जो देश का है फॉरेन एक्सचेंज और गोल्ड रिजर्व है उसको मैनेज करने के लिए नेक्स्ट जनरेशन ट्रेजरी एप्लीकेशन पे जाएगा आरबीआई। तो एनजीटीए की फुल फॉर्म क्या है? Next generation treasury application, next generation treasury application, next generation treasury application, इसको याद रखना है। कैप्टन तानिया शेरगिल, ये इंपॉर्टेंट है बट है पुराना, ठीक है। Captain Tania Shergill an officer with army corps of signals was first women, यहां से याद रखो, Tania Shergill is was the first women parade adjutant for the Republic Day parade. Republic Day parade के दौरान फर्स्ट वीमेन परेड एडजुकेंट कौन थी? Tania Shergill. Tania Shergill. First indigenous aircraft carrier Vikrant will be commission by early 2021। जो विक्रांत है वो कमीशन हो जाएगा 2021 तक, और इसको बनाया किसके द्वारा जा रहा है? कोचिन शिपयार्ड के द्वारा, कोचिन शिपयार्ड के द्वारा इसे तैयार किया जा रहा है। इंडियन एयरफोर्स ने अभी हाल ही में 222 स्क्वाड्रन, जिसमें कि मतलब कुल मिलाकर छह सुखोई थर्टी स्पेशली, छह Sukhoi thirty specially modified fighter jet है, इनको अभी हाल ही में शामिल किया गया है तमिलनाडु के थंजावुर में, और ये ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल से लैस हैं, ठीक है। Each carrying 2.5 ton air launch supersonic cruise missile. तो यहां पर जो छह सुखोई 30 जो फाइटर जेट हैं इनमें ये ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल से लैस हैं, और इनको भी हाल ही में ट्रिपल टू स्क्वाड्रन में शामिल किया गया इंडियन एयरफोर्स की, कहां पर? तमिलनाडु के थंजावुर एयरफोर्स स्टेशन पे, तमिलनाडु के थंजावुर। ये इंपॉर्टेंट है, एक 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 इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त, ध्यान से रखना, ठीक है, ठीक है। देखो यार ग्यारह सौ लाइक, ग्यारह सौ लाइव चल रहे हैं, लाइक कर दो, ठीक है, like live live is to like कर दो, देखो मजा आ जाएगा। ग्यारह सौ लाइव, ग्यारह सौ लाइक, ग्यारह सौ लाइव, ग्यारह सौ लाइक, ग्यारह सौ लाइव अगर कर दोगे तो अच्छा नहीं लगोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, पढ़ते रहो मेरे भाई, ठीक है। आगे बढ़ते नेक्स्ट देखते हैं, ध्यान से सुनना। ये योजना हो गई, जितनी योजनाएं लेकर आया हूं पहले पढ़ा भी रखा है मैंने, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। यह है मुद्रा योजना, 8 अप्रैल 2015।
पंद्रह को इस योजना को लॉन्च किया गया था। मुद्रा की फुल फॉर्म बनती है micro unit development refinance agency, micro unit development refinance agency. Mudra की full form micro unit development refinance agency, ठीक है, micro unit development refinance agency, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। इस योजना के अंतर्गत विदाउट सिक्योरिटी लोन दिया जाता है। तीन कैटेगरी है, शिशु, किशोर, तरुण। शिशु, किशोर और तरुण। तो ये शिशु है ना, इसके अंतर्गत कितना लोन है? पचास हजार रुपए का, पचास हजार रुपए तक का लोन मिलता है। इसी के अंतर्गत अभी दो परसेंट की इंटरेस्ट में छूट दी गई है मोदी जी के द्वारा। अभी इंटरेस्ट सबवेंशन दिया गया दो परसेंट का प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत, शिशु कैटेगरी के तहत। और ये किशोर है, इसमें पचास हजार से तो ज्यादा और पांच लाख तक का लोन मिलता है, और तरुण में पांच लाख से तो ज्यादा और दस लाख का लोन मिलता है। और जो रघुराम राजन साहब है, उनका स्टेटमेंट आया था कि बहुत बड़ा दर्द साबित होगा आने वाले टाइम में, क्योंकि इससे पैसा रिकवर करना आसान नहीं है, क्योंकि इसमें प्लम्बर हो गए, आर्टिसन हो गए, कारीगर हो गए, छोटे छोटे उद्योग वाले हो गए, उनको लोन दे रहे हैं आप, बिल्कुल, और ऐसे में उनसे रिकवरी नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि मेरे दोस्त विदाउट सिक्योरिटी कुछ भी मॉर्गेज नहीं कर रहे, इसलिए। इसी प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत लोन देने के मामले में महिलाओं को, लोन देने के मामले में महिलाओं को कौन से स्टेट टॉप पर है? तमिलनाडु। इसी योजना के तहत तमिलनाडु, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत तमिलनाडु महिलाओं को लोन देने के मामले में टॉप पर है। किशोर, शिशु, किशोर, तरुण, तीन कैटेगरी हैं। सर केबीसी में मोनिका बत्रा क्वेश्चन आया था। अब टेंशन ना ले तू, देख इकतीस तारीख को सारा क्वेश्चन अपना आएगा, ठीक है। अरे केबीसी में भी अमिताभ भाई ने फोन किया था मेरे को, ठीक है, अमिताभ बच्चन साहब नहीं, उनके जो साइड में जो क्वेश्चन सेट करते हैं उन्होंने फोन किया था, उन्होंने ये वाला क्वेश्चन रख लिया, मैंने कहा नहीं मेरे भाई एग्जाम में आने ये वाले क्वेश्चन नहीं रखो। तो अभी कुछ क्वेश्चन जो एग्जाम में आएंगे ना, इसने उन्होंने मांगे थे, मैंने दिए नहीं है, तो तुम ध्यान रखना, तुम्हारा एग्जाम बहुत जोर का होने वाला है, पर जितना बोला उतना पढ़ के जाना। ये योजना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है ये वाली योजना। ये योजना 24 फरवरी 2019 को लॉन्च की गई थी, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना, और ये गोरखपुर, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से इस योजना को लॉन्च किया गया था। सबसे पहली वाली पड़ी पेंशन योजना, दूसरी वाली पड़ी थी लोन के लिए योजना है। इसके बाद हम लोग आ गए यहां पर पीएम किसान योजना। पीएम किसान योजना क्या है? इसमें सरकार 6000 करोड़ रुपए दे रही है फार्मर्स को। पहला तो ये स्मॉल फार्मर और मार्जिनल फार्मर के लिए था, बट इसे स्मॉल फार्मर मार्जिनल फार्मर के लिए ना रख के अब सभी फार्मर्स के लिए कर दिया, ऑल फार्मर्स के लिए। तो ये गोरखपुर के उत्तर प्रदेश से, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से लॉन्च की थी मोदी जी के द्वारा 24 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना। बजट में एक स्टेटमेंट आया था कि इसी योजना के लाभार्थियों को केसीसी का लाभ दिया जाएगा। इस योजना के, पीएम किसान योजना के जितने भी बेनिफिशियरी हैं, जितने भी लाभार्थी हैं, उन सभी को केसीसी योजना का भी लाभ दिया जाएगा। किसान क्रेडिट कार्ड जो कि उन्नीस सौ अठानवे में आया था, one nine double eight, one nine nine eight में आया था, ठीक है, अभी उसे भी पढ़ाऊंगा।
इस योजना के अंतर्गत है क्या है कि फार्मर्स को छह सात छह हजार रुपए दिए जाएंगे इनकम सपोर्ट के रूप में, और ये छह हजार उन्हें तीन इक्वल इंस्टॉलमेंट में मिलेंगे, दो हजार, दो हजार, दो हजार, ये आपको याद रखना है, ठीक है। छह हजार रुपए इसके पर साल फार्मर्स के अकाउंट में पहुंचाए जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट योजना है। सबसे पहले फुल फॉर्म याद रखनी, पीएमएसवाईएम, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना। तो 5 मार्च 2019 को प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना को लॉन्च किया था गुजरात के वस्त्रल से। ऐसे व्यक्ति जिनकी इनकम पंद्रह हजार रुपए या उससे कम है, या ऐसे व्यक्ति जिनकी उम्र 18 वर्ष से 40 वर्ष है, इस योजना के लाभार्थी बनने के लिए जरूरी है कि आपकी उम्र 40 वर्ष तक होनी चाहिए और आपकी इनकम पंद्रह हजार या उससे कम होनी चाहिए, तभी आप इस योजना का फायदा उठा सकते हैं, क्योंकि ये एक पेंशन स्कीम है। इस योजना के तहत आपको अपनी एज के हिसाब से 18 वर्ष 19 वर्ष अपनी एज के हिसाब से 200, 300, 250 जो भी अमाउंट बनता है वो आपको डिपॉजिट करना पड़ेगा 60 वर्ष तक, जब तक एज 60 नहीं हो रही है। तो 60 इयर्स जैसी होगी आपको पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाएगी। तो ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लिए एक पेंशन योजना है और इस योजना का नाम है पीएमएसवाईएम और इस योजना के तहत ये एलिजिबिलिटी के लिए क्राइटेरिया है और 60 साल पूरे होने के बाद तीन हजार रुपए पर मंथ पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाएगा। ओ भाई बेनाम बादशाह, ब्लॉक ब्लॉक हो जाओगे, रहने दो फालतू में, काहे को बोल रहे हो यार, पढ़ाई वढ़ाई पे ध्यान दे लो। तुम पढ़ने के लिए आए हो कि क्या करने के लिए आए हो? इतनी देर इतना टाइप करने में लगा दिया, 10 करंट अफेयर याद कर लेता तू, फिर कहता सिलेक्शन नहीं हो रहा। ये जितनी देर में मोदी मोदी जी का नाम लेके तू फालतू कर रहा, छोड़ना मेरे भाई, तू 5 और 6 करंट अफेयर पढ़ लेगा, हटाओ नहीं तो अभी देख हो गया ना, डिलीट हो जाएगा, अभी 2 मिनट में ब्लॉक कर दी जाएगी, टीम पूरी लगी रहती पीछे से, ठीक है। अब देखो, during the receipt of the pension, अगर किसी व्यक्ति की सब्सक्राइबर की मृत्यु हो जाती जिसके नाम पर ये योजना चल रही है, तो जो उसकी पत्नी है या उसका पति है उसको बेनिफिशियरी के रूप में मेरे दोस्त 50% पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाएगा फैमिली पेंशन के रूप में। लेकिन फैमिली पेंशन ये पति के पत्नी, पत्नी के पति के लिए है और किसी के लिए नहीं है। Family pension is applicable only to the spouse, ठीक है। नेक्स्ट देखना ध्यान से, ये हिंदी वालों के लिए भी है। नेक्स्ट, जो प्रधानमंत्री लघु व्यापारी मानधन योजना, अभी देखो, अभी हम लोगों ने एक पेंशन स्कीम देखी थी उन व्यक्तियों के लिए जिनकी उम्र 60 वर्ष से ज्यादा है, पीएम व्यय वंदना योजना, प्रधानमंत्री व्यय वंदना योजना। अभी पीएम एसवाईएम योजना देख ली उन व्यक्तियों के लिए जिनकी इनकम 15,000 या उससे कम है, अनऑर्गेनाइज सेक्टर के वर्कर। एक और योजना आ गई, ये व्यापारियों के लिए है, ये भी पेंशन योजना, ये व्यापारियों के लिए, ऐसे व्यापारी जिनका एनुअल टर्नओवर 1.5 करोड़ तक का है। एनुअल टर्नओवर 1.5 करोड़ का मतलब समझते हो, प्रॉफिट नहीं, टर्नओवर। फॉर एग्जांपल आशीष की बात करते हैं, वो एक बैच सेल करता है अपना, एक बैच उसका जो सेल होता है वन थाउजेंड रुपीज का सेल होता है, और उसके बैच में पैंतीस सौ एडमिशन हुए, तो कितने का टर्नओवर आया इसमें? पैंतीस सौ पैंतीस, तो मेरे भाई पैंतीस लाख का हो गया ये टर्नओवर। लेकिन इसमें प्रॉफिट कितना है भाई, मानकर चलते हैं इसमें से बीस लाख की कॉस्टिंग आई है तो प्रॉफिट पंद्रह लाख होगा। लेकिन टर्नओवर का मतलब होता है टोटल सेल, ठीक है, टर्नओवर का मतलब क्या होता है? टोटल सेल। तो यहां पर बोला गया कि for traders and self employed people जिनका एनुअल टर्नओवर डेढ़ करोड़ तक का है, उनके लिए योजना जिसका नाम है प्रधानमंत्री लघु व्यापारी मानधन योजना, प्रधानमंत्री लघु व्यापारी मानधन योजना। The scheme is in effect from 22 जुलाई 2019 से ये एप्लीकेबल हुई है। नेशनल पेंशन स्कीम, इसका देखो नाम ये है, national pension scheme for traders and self employed person योजना, या तो इसको हम लोग बोलते हैं प्रधानमंत्री लघु व्यापारी मानधन योजना। ये किसके लिए? शॉपकीपर्स के लिए, रिटेल ट्रेडर्स के लिए, सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन के लिए, जिनका एनुअल टर्नओवर डेढ़ करोड़ तक का है, ठीक है। और इनको मेरे दोस्त साठ साल तक पैसा जमा करना है। जैसे उम्र जिनकी एलिजिबल बनेंगे वो अठारह से चालीस वर्ष के बनेंगे, तो अपनी एज के अकॉर्डिंग साठ साल तक आपको, साठ वर्ष के जब तक नहीं हो जाते तब तक अमाउंट डिपॉजिट करना है। और अमाउंट जैसे ही डिपॉजिट कर देंगे इसके बाद साठ साल के बाद आपको तीन हजार रुपए पर मंथ पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाएगा। एलिजिबिलिटी एज क्या है? अठारह से चालीस। क्लियर है भाई? एलिजिबिलिटी एज क्या है मेरे भाई? अठारह से चालीस। क्लियर है इतना भाई? क्लियर है तो एक बार लाइक ठोकते चलना। सर को नींद आ रही है, बैक नींद आ रही है, अभी पूरा सुबह करंट अफेयर का सेशन बनाना सात बजे वाला भी नींद कैसे आएगी? ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखना, सुकन्या समृद्धि यार बहुत जोर की योजना है ये। <clears throat> जैसे कभी तुम्हारे घर में कभी लक्ष्मी पैदा होती है तो तुम उनके लिए एक अकाउंट ओपन करवा सकते हो। आपके घर में कोई बिटिया पैदा होती है तो बिटिया के लिए शुरू से पहले से तुम प्लान करके चल सकते हो। तो अगर कोई बेटी पैदा हुई है तो जब से वो पैदा हुई है दस साल तक ये योजना का आप लाभ उठा सकते हैं। सुकन्या समृद्धि अकाउंट योजना, इस योजना के तहत करना क्या है आपको? इस योजना के तहत आपको पर ईयर ढाई सौ रुपए कम से कम और डेढ़ लाख रुपए मैक्सिमम तक जमा कर सकते हो। तो आप सोच लीजिए जो आपको जमा करना है बहुत छोटा अमाउंट है। अगर आप भाई ढाई सौ रुपए कम से कम जमा कर सकते हैं मिनिमम और डेढ़ लाख रुपए सालाना जमा कर सकते हैं। ये जो स्कीम है बाईस जनवरी दो हज़ार पंद्रह को हरियाणा के पानीपत से लॉन्च की गई थी, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के रूप में मोदी जी के द्वारा। Account can be open in the name of girl child, जो बेटी है उसके नाम से अकाउंट ओपन हो सकता है। कब तक? दस साल की एज तक। एक अकाउंट एक गर्ल चाइल्ड के नाम से होगा। फॉर एग्जाम्पल आपके घर में एक गर्ल चाइल्ड के अलावा एक और बिटिया जन्म लेती है, फिर क्या करेंगे, क्या उसके लिए अकाउंट ओपन हो सकता है? यस मेरे भाई, दो गर्ल चाइल्ड के लिए बोला गया है। अच्छा एक बात बताओ, या दूसरी बार में ट्विंस पैदा हो गई तब क्या करोगे, तब कितनों को मिलेगा, जरा फटाफट बताओ, फटाफट बताओ मेरे भाई। अगर ट्विंस पैदा हुई उस केस में क्या होगा?
शादी तो हो जाए पहले, जो बोलते नहीं शादी तो हो जाए पहले, शादी तो हो जाए पहले, ठीक है। अब मैं पंडित आदमी हूं, अभी बोल दूंगा, ठीक है, कुछ बोलना नहीं चाह रहा हूं। <clears throat> भगवान करे जितने लाइव देख रहे हैं सरस्वती माता बैठ जाए, सबका सिलेक्शन हो जाए बस। सर, सर स्कीम की डेट भी आ सकती है क्या? यार जगह पूछी जा चुकी है कि इस स्कीम को कहां से लॉन्च किया गया था। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की पूछी थी, बलिया के उत्तर उत्तर प्रदेश के बलिया से ये पूछा गया था, ठीक है। सर सबको मिलेगा। दूसरी बात देखो, अगर पहली बेटी हुई उसको तो मिलेगा, दूसरी बेटी हुई उसको मिलेगा, दूसरी बार में ट्विंस हुई ना तो उन दोनों को मिलेगा, सब एलिजिबल हो जाएंगे। यहां पर अकाउंट को पोस्ट ऑफिस में, ब्रांचेस में, किसी भी ऑथोराइज बैंक के आप ओपन करा सकते हैं। बर्थ सर्टिफिकेट गर्ल चाइल्ड का होना जरूरी है। Account can be open with minimum rupees 250, कम से कम मिनिमम अमाउंट 250 इससे अकाउंट ओपन हो सकता है। और मैक्सिमम अमाउंट पूरे साल में आप कितना जमा कर सकते हैं, 1.5 लाख रुपए तक मैक्सिमम जमा कर सकते हैं। अब तो इस पे इंटरेस्ट रेट कम कर दिया, 7 पॉइंट समथिंग इंटरेस्ट रेट चल रही है। पहले इस पे बहुत अच्छा ब्याज मिल रहा था, अभी भी अच्छा है। और इस सेविंग स्कीम के एटीसी में डिडक्शन भी मिल जाती है, टैक्स बेनिफिट भी मिल जाती है, टैक्स रिबेट भी मिल जाती है इसके माध्यम से। ये वाला बहुत पॉइंट अच्छा है, जरा देखना। अकाउंट को कहीं भी ट्रांसफर कर सकते हैं। जैसे उसके 18 साल की वो एज होती है बिटिया की, उसके हायर एजुकेशन पर्पस के लिए, उसके हायर एजुकेशन पर्पस के लिए 50% तक विड्रॉ किया जा सकता है। जो अमाउंट डिपॉजिट है उसका 50% निकाल सकते हो अगर उसकी एज 18 वर्ष हो गई है, लेकिन हायर एजुकेशन पर्पस के लिए। ऑब्जेक्टिव भी क्लियर कर दिया। अकाउंट जब से ओपन हुआ है 21 साल तक, मतलब बेटी की 21 साल नहीं उम्र, 21 साल अकाउंट के होने के बाद अकाउंट मैच्योर्ड होगा, ठीक है। अकाउंट मतलब 21 साल, मतलब जो भी आपने अकाउंट ओपन करा है सुकन्या समृद्धि अकाउंट, ये अकाउंट ओपनिंग से 21 साल तक। The account reaches maturity after time period of 21 years from the date of opening it. Account open होने से 21 साल तक ही 21 साल के बाद मैच्योर्ड होगा और ऑटोमेटिक उसके बाद ये अकाउंट जो होगा सेविंग अकाउंट में कन्वर्ट हो जाएगा। तब तक आपको मेरे भाई बेहतर तरीके से लाभ मिलेगा। रिपब्लिक टीवी वाले ढूंढ रहे हैं आपको, उनको ज्वाइन कर लो है। <laughs> लाइक दो, लाइक दो, लाइक दो, उसकी तरह करूंगा फिर मैं। लाइक दो मुझे, लाइक दो, लाइक दो, लाइक दो है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सीखते हैं। जरा ध्यान से सुनना। अगला अटल भूजल योजना, एक नंबर योजना मेरे दोस्त। आप लोग देखते होंगे, ये आप लोगों को सबको पता होगा। घर में कभी आप लोगों ने समर का कनेक्शन करवाया? नहीं सर, हम तो बॉर्न विद गोल्डन स्पून है, पहले से लगा हुआ था, चलो ठीक है। किसी अड़ोस पड़ोस में हुआ होगा? हाँ सर, बाकी सब तो हुआ था, बाकी बॉर्न विद गोल्डन स्पून नहीं है। तो मेरे दोस्त उन्होंने जब समर का बनवा रहे होंगे तो उन्होंने बोला होगा, जो समर लगाने आते हैं कि आप, आपके यहाँ पर जो ग्राउंड वाटर लेवल है वो देखो 100 फीट पे, कोई कहेगा 200 फीट पे, कोई कहेगा 300 फीट पे। तो ग्राउंड वाटर लेवल मतलब धीरे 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 पानी का जो लेवल है वो कम होता चला जा रहा है। तो वाटर मैनेजमेंट के लिए, ओके, वाटर मैनेजमेंट के लिए यहां पर ग्राउंड वाटर मैनेजमेंट के लिए अटल भूजल योजना को शुरू किया गया है। सर लाइक अभी करें कि आपके कहने के बाद, जैसा मन करे वैसे कर दे मेरे दोस्त, ध्यान से सुन। 25 दिसंबर 2019 को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली से अटल जल या अटल भूजल योजना को लॉन्च किया था। स्पेशली ये स्टेट है प्रायोरिटी पर, गुजरात, हरियाणा, जरा एक मिनट नीचे से टिकर हटाना पड़ेगा।
गुजरात, हरियाणा, इन स्टेट के नाम देखना, ठीक है, ये जितने भी स्टेट तुम लोगों को दिख रहे हैं, गुजरात, हरियाणा, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, इन स्टेट है, इनमें प्रायोरिटी पर वाटर लेवल को इंप्रूव करना है, ठीक है। और इनमें वाटर, ग्राउंड वाटर को इंप्रूव करने के लिए जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा अटल जल योजना को शुरू किया गया था। इस योजना का टोटल आउटले, जो टोटल खर्चा है वो 6000 करोड़ रुपए का है। इसमें से 3000 करोड़ रुपए जो है वो विश्व बैंक देगा भारत सरकार को, ठीक है, वर्ल्ड बैंक देगा। ये पूरा का पूरा केंद्र सरकार वहन करेगी, पूरा का पूरा बियर केंद्र सरकार करेगी। और बाकी का 3000 करोड़ रुपए जो है ये बाकी बजटरी सपोर्ट के माध्यम से लाया जाएगा केंद्र सरकार के द्वारा। 6000 करोड़ रुपए ओवरऑल आउटले है, जिसमें 3000 करोड़ रुपए जो रहेगा वो केंद्र सरकार विश्व बैंक से लेगी और बाकी का 3000 करोड़ रुपए जो है वो यहां पर बजटरी सपोर्ट के माध्यम से आएगा। और ये जो विश्व बैंक से लेगी ना, इसको रिफंड राज्य सरकार नहीं करेंगी, इसको केंद्र सरकार ही करेगी। तो ये आपको याद रखना है। क्लियर भाई? सर अक्टूबर के डेज का पीडीएफ विद थीम, मैं मतलब क्या चाह रहा, मतलब एक और सेशन लगा लूं क्या? सुबह तक इंतजार कर ले, सुबह मिल जाएगा मेरे भाई। थीम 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 एक अक्टूबर से 15 अक्टूबर का दे तो दिया, उसको पढ़ ले आज के सेशन में। वास्तव में मेरे भाई तुमको मैं उंगली पकड़ाता हूं, तुम पूरा कंधा पकड़ ले तो दो चार तो गले लग जाते, दो चार तो कंधे पे बैठ जाते, नहीं जाने नहीं देंगे, नहीं से जाने, अबे नहीं रुक जा मेरे भाई, सो जाने दे, कल सुबह ले लियो, क्यों परेशान हो रहा है? ठीक है, आज इतना पढ़ ले जितना स्कीम दे रहा हूं। नेक्स्ट एक अगला, प्रधानमंत्री जनधन योजना 28 अगस्त 2014 को इस योजना को लॉन्च किया गया था चार सालों के लिए, चार सालों के लिए। 28 अगस्त 2014 को इस योजना को चार सालों के लिए लॉन्च किया गया था। 28 अगस्त 2018 को यह घोषणा की गई कि मेरे दोस्त इस योजना को इनडेफिनेट पीरियड के लिए रखा जाएगा। अब इसका कोई डेडलाइन नहीं, पहले सिर्फ चार सालों के लिए आई थी। इस योजना में है क्या सर? पहले होता था no frill account. No frill account मतलब जीरो बैलेंस अकाउंट होता था, मतलब आपको अगर अकाउंट ओपन कराना है तो बैलेंस रखने की कोई जरूरत नहीं थी, जीरो बैलेंस अकाउंट था, नो फ्रिल अकाउंट 2005 में लाया गया था। 2012 में इसी अकाउंट का नाम बदलकर basic saving bank deposit account कर दिया गया, बीएसबीडीए। और 2014 में जब ये प्रधानमंत्री जनधन योजना ओपन की गई थी, प्रधानमंत्री जनधन योजना अकाउंट ओपन किया गया, इसमें बीएसबीडीए को लिंक कर दिया गया। मतलब ये जो प्रधानमंत्री जनधन योजना है ना, इसके तहत जो अकाउंट ओपन हो रहा है, it is BSBDA account, basic saving bank deposit account, basic saving bank deposit account. 2012 में इसका नाम बदला गया, इससे पहले इसका नाम नोफ्रिल अकाउंट था। नोफ्रिल अकाउंट को बदलकर बीएसबीडीए किया गया और बीएसबीडीए को ही मेरे दोस्त पीएमजेडीवाई प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत लिंक कर दिया गया। ठीक है, प्रधानमंत्री जनधन योजना का पर्पज यही था कि जिन लोगों के खाते नहीं है उनके खाते खुलवाए जाएं, और इसको मेरे भाई काफी तक, काफी हद तक ये सक्सेसफुल भी रहे मोदी साहब। प्रधानमंत्री जनधन योजना की बात करें तो जीरो बैलेंस अकाउंट है, कुछ भी रखने की जरूरत नहीं होती, इंटरेस्ट भी मिलता है पैसा जमा करने पर। अगर किसी व्यक्ति का इसमें खाता है और उसकी मृत्यु हो जाती किसी कारणवश एक्सीडेंट से, एक्सीडेंट से मृत्यु हो जाती है तो उसके परिवार को 2 लाख रुपए का क्लेम मिलेगा, एक्सीडेंट इंश्योरेंस है 2 लाख रुपए का। लेकिन एक्सीडेंट के अलावा मृत्यु होती है तो लाइफ इंश्योरेंस कितना, 30,000 रुपए का, 30,000 रुपए का यहां पर लाइफ इंश्योरेंस है। इसका स्लोगन है मेरा खाता भाग्य विधाता।
ठीक है सर। बैंकिंग में कॉल क्या होता है? दो होते हैं, कॉल इन एरियर कॉल और एक call money. Bank to bank जब आप वन डे के लिए उधार लेते हैं, इट इज कॉल मनी, और जब आपका शेयर पे पैसा एरियर हो जाता है तो वो कॉल इन एरियर हो जाता है, बकाया हो जाता है। पहले जमा कर दे तो ये कॉल इन एडवांस हो जाता है। इतना डिटेल में ना जाओ, मुद्दे की बात पे आओ वापस। प्रधानमंत्री जनधन योजना की बात करते हैं। चार अगस्त, ये अट्ठाईस अगस्त 2014 को लॉन्च की गई थी इस योजना को। इस योजना का स्लोगन है मेरा खाता भाग्य विधाता। एक्सीडेंट के कारण मृत्यु होने पर दो लाख रुपए मिलेंगे परिवार को, और अगर एक्सीडेंट के अलावा मृत्यु होती है तो उसमें तीस हजार रुपए परिवार को मिलेंगे। अगर आप छह महीने तक अकाउंट प्रॉपर चला लेते हो, छह महीने तक बिल्कुल मेरे दोस्त अच्छे तरीके से टनटनाटन अकाउंट चलता है, तो आपको ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी दी जाए। क्या होता है ओवरड्राफ्ट? ओवरड्राफ्ट मतलब होता है लोन, आपको ऋण मिलता है। कितने का ऋण मिलता है? दस हजार रुपए का। मतलब आपके अकाउंट में पैसा वैसा नहीं है। हाँ सर बिल्कुल नहीं, हम रखते ही नहीं है सर, लेकिन फिर भी छह महीने तक हम अकाउंट में एटीएम बेटीएम लगाते रहते हैं, काम करते रहते हैं थोड़ा बहुत सर, तो हम दस हजार रुपए के लोन के लिए एलिजिबल हो गए, दस हजार रुपए के ओवरड्राफ्ट के लिए एलिजिबल हो गए। ओवरड्राफ्ट मतलब होता है आपके अकाउंट में जीरो बैलेंस है, एक लिमिट तक आप विड्रॉ कर सकते हो। अक्सर ये करंट अकाउंट होल्डर को, व्यापारियों को ही ये मिलता है। लेकिन हाँ, प्रधानमंत्री जनधन योजना एक एक्सेप्शन, एक अपवाद है। यहाँ पर सेविंग अकाउंट होल्डर को भी यहाँ पर ओवरड्राफ्ट की सुविधा दी जा रही है, वो भी कितने की? दस हजार रुपए की। लेकिन छह महीने, छह महीने तक सेटिस्फैक्ट्री ऑपरेशन चलते हैं और बैंक की जो उनने क्राइटेरिया सेट करा उसे फुलफिल करते हैं, तो आपको यहां पर छह दस हजार रुपए का ओवरड्राफ्ट मिलता है। दस हजार is available in only one account, मतलब पूरे परिवार में ये नहीं कि छह घर में लोग हैं तो छह को छह मिलेगा, किसी घर में बारह है तो मेरे भाई बारह के बारह को मिलेगा, ऐसा नहीं है। पर हाउस होल्ड पर हाउस होल्ड ओनली वन अकाउंट, ठीक है। Overdraft facility up to ten thousand is available in only one account per household, और उसमें भी सबसे पहले बोला गया महिलाओं को, ठीक है, महिलाओं को। इसके तहत पहले एज लिमिट होती थी अठारह से साठ, जो एलिजिबल होते थे ओवरड्राफ्ट के लिए, अब एज लिमिट कर दी अठारह से पैंसठ वर्ष, ठीक है, ठीक है। अच्छा एक चीज और याद रखना, जैसे व्यक्ति जो है एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कितना मिल रहा है? दो लाख रुपए का। ये कब मिलेगा? जो व्यक्ति जिसकी डेथ हुई है, डेथ होने से पहले नब्बे दिन से ना, डेथ होने से नब्बे दिन पहले, इस दौरान उसने जो अपना रुपे कार्ड है, जो उसका रुपे कार्ड है, जो एटीएम कार्ड है, उसका कम से कम एक बार इस्तेमाल जरूर किया हो। The claim under personal accident insurance, मतलब जो पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस है उसका क्लेम तभी मिलेगा अंडर दी प्रधानमंत्री जनधन योजना जब रुपे कार्ड होल्डर ने कम से कम minimum one successful financial transaction किया हो within 90 days prior to death of the accident. Accident से 90 दिन पहले के दौरान उसने कम से कम एक एक अच्छे से ट्रांजैक्शन किया हो, एक सक्सेसफुल ट्रांजैक्शन किया हो, तभी जाकर वो उसका परिवार एलिजिबल होता है इस एक्सीडेंटल इंश्योरेंस के लिए। ये कुछ चीजें इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना।
एक्सीडेंट इंश्योरेंस कितना मिलता है यहां पर? 2 लाख रुपए कर दिया गया है। जो एक्सीडेंट इंश्योरेंस पहले 1 लाख रुपए हुआ करता था, लेकिन 28 अगस्त 2018 के बाद से ये 2 लाख रुपए कर दिया गया है। Accident insurance cover for new RuPay card holders, new के लिए, ओल्ड के लिए नहीं है, no new RuPay card holders raise from existing 1 lakh to 2 lakh to a new PG PMJDY account open after 28, मतलब 28/8/2018 के बाद अगर कोई अकाउंट ओपन होता है तो उनके लिए जो यहां पर एक्सीडेंट इंश्योरेंस की लिमिट है वो 1 लाख नहीं, वो 2 लाख रुपए है। समझ में आया मेरे दोस्त? क्लियर है इतना? सर एमओयू याद नहीं हो रहा, प्लीज हेल्प। आजा आगरा आजा मेरे दोस्त, याद करा दूंगा बैठाल के तेरे को, ऐसी बात कर रहा है, याद नहीं हो रहा, प्लीज हेल्प। बता कैसे हेल्प करनी है? सर कोई डॉक्यूमेंट भी दिखाना पड़ता है क्या? एग्जाम में नहीं आएगा SBI में, इतना पढ़ ले इतने में एक नंबर मिल जाएगा, ठीक है। अब जरा सुनो ध्यान से, प्रधानमंत्री जनधन हो गया ना, अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखो। अब देखो मोदी जी को याद आ गई मेरे भाई, ये फार्मास्यूटिकल वाले तो लूट लेंगे, तो एक काम करते हैं कि जो दवाइयां हैं ना वो सस्ती दर पर पहुंचाते हैं, तो उसके लिए कोई ना कोई दुकान तो खोलनी पड़ेगी, पहले तो योजना बनानी पड़ेगी, तो योजना बना दी पीएम बीजेपी। बीजेपी मेरे भाई भारतीय जनता पार्टी नहीं है, प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधि परियोजना, प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधि परियोजना। इस योजना की बात करते हैं, इसको मोदी जी ने 2014 में लॉन्च किया था for quality medicine at the affordable prices at all, ठीक है। तो प्रधानमंत्री इस योजना के तहत, प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधि परियोजना के तहत क्या है, क्वालिटी मेडिसिन सस्ती दर पर उपलब्ध कराई जा रही हैं। इसमें कोई ऐसा नहीं जात पात के आधार पर या बीपीएल के आधार पर, सबके लिए ही है। और प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधि परियोजना केंद्र है have been set up to provide generic drug, और इन जेनरिक ड्रग को प्रोवाइड करने के लिए, इन जितनी भी जेनरिक दवा है इनको प्रोवाइड करने के लिए प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधि परियोजना केंद्र बनाए जा रहे हैं। टारगेट यही है कि इन प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधि परियोजना केंद्र को हर डिस्ट्रिक्ट तक पहुंचाया जाए, ठीक है मेरे दोस्त। नेक्स्ट देखना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, ये एग्जाम में आया था, कहां से लॉन्च की गई थी? उत्तर प्रदेश के बलिया से। उत्तर प्रदेश के बलिया से 2016 में 1 मई 2016 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना लॉन्च करी थी। अब देखो दोस्त, इसका डेटा ऐसे याद रखना है तुम्हें, अगर कुछ अपडेटेड हो रहा है, इतने गैस कनेक्शन दे दिए गए, इतने बाकी है, इतना टारगेट है, तब तो इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज अपने लिए इंपॉर्टेंट है कहां से लॉन्च की गई थी और किस वर्ष में लॉन्च की गई थी, किसने लॉन्च की थी। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 1 मई 2016 को उत्तर प्रदेश के बलिया से प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना लॉन्च की थी। इस योजना के तहत गैस कनेक्शन मुफ्त में दिया जा रहा था, सिलेंडर भी मुफ्त में दिए जा रहे थे, दिए जा रहे थे, ठीक है। और मेरे दोस्त इसमें फाइनेंशियल सपोर्ट भी दिया जा रहा था। अब कितना फाइनेंशियल सपोर्ट उनके हाथ में पहुंच रहा था वो एक अलग बात है, लेकिन योजना में डिसाइड था कि भाई गैस भी दी जाएगी, चूल्हे भी दी जाएंगे, मतलब चूल्हा, गैस चूल्हा वो दिया जाएगा और सिलेंडर भी दिए जाएंगे, मतलब एक गैस कनेक्शन मुफ्त में दिया जा रहा था प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत उन लोगों को जो कि 2011 की जनगणना के अनुसार गरीबी रेखा से नीचे आते हैं।
नेक्स्ट, अटल पेंशन योजना। अभी प्रधानमंत्री वय वंदना योजना देखी थी ना, क्या थी योजना मेरे दोस्त? उसमें 60 साल से ऊपर के व्यक्ति को लिए पेंशन योजना थी। इसके अलावा हम लोगों ने अभी व्यापारियों के लिए योजना एक देखी थी, उसमें क्या डेढ़ करोड़ रुपए तक का टर्नओवर है तो उनके लिए तीन हजार रुपए की एक योजना बना दी थी, ठीक है। इसके बाद अलावा हम लोगों ने अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लिए देखी थी कि जिनकी इनकम पंद्रह हजार रुपए से कम है उनके लिए योजना देखी थी, जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रहे हैं। अटल पेंशन योजना भी उसी से मिलती जुलती है। अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लिए योजना है अटल पेंशन योजना एपीवाई। अभी इसने अपने पांच साल भी कंप्लीट किए, 2015 में इस योजना को लॉन्च किया गया था। और अटल पेंशन योजना के तहत जो न्यूनतम पेंशन एक हजार है, अधिकतम पेंशन पांच हजार है। वही 18 से 40 वर्ष तक का व्यक्ति एलिजिबल है, अपनी एज से 60 वर्ष तक, मतलब 60 साल कंप्लीट होने तक एक निश्चित अमाउंट जमा करेगा। 60 साल के बाद वो एलिजिबल हो जाएगा पेंशन के लिए। अलग अलग तरीके की पेंशन है, भांति भांति प्रकार की, एक हजार, दो हजार, तीन हजार, चार हजार, पांच हजार। न्यूनतम एक हजार है और अधिकतम इसमें पांच हजार पेंशन मिलती है। ये एग्जाम का क्वेश्चन बन चुका है। क्लियर है भाई? क्लियर है इतना? तो फेस्टिवल की लिस्ट दे दो। अरे festival sir please share your scheduled. अरे कोई शेड्यूल नहीं है यार, बस ये सोच लो कि पाँच मिनट का ब्रेक लेके खाना खा लेते, दस मिनट का ब्रेक लेके मेरे भाई थोड़ा बहुत वॉक कर लेते, बस ये चलता और कोई शेड्यूल नहीं है। बाकी नॉन स्टॉप काम चल रहा है। उम्र याद रखना अठारह से चालीस, अठारह से चालीस, अठारह से चालीस, ये एग्जाम में पूछा गया है, एम्फेसाइज करना इस पर अठारह से चालीस। अब आते हैं दो योजनाओं पे। दो योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, दो योजना है, तीन योजना बाकी है। देखो, एक है लाइफ इंश्योरेंस रिलेटेड और एक है एक्सीडेंटल इंश्योरेंस रिलेटेड। जो एक्सीडेंटल इंश्योरेंस रिलेटेड है यह है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना एलिजिबिलिटी है 18 टू 70 इयर्स। इसमें आपको बारह रुपए पर ईयर पे करने, मृत्यु होने के बाद आपके परिवार को दो लाख रुपए मिलेंगे। पे तुम करोगे बारह रुपए सालाना, परिवार को दो लाख रुपए मिल जाएंगे मेरे भाई जाने के बाद। इसके लिए कौन से व्यक्ति एलिजिबल है? जिनकी उम्र अठारह से सत्तर वर्ष उम्र है। दूसरी प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, एब्रीवेशन याद रखना, एक नंबर में पूछ लेता है, ठीक है। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना नौ मई दो हज़ार पंद्रह को कोलकाता से लॉन्च की गई थी। अठारह से पचास वर्ष का व्यक्ति, इधर अठारह से सत्तर वर्ष था, इधर अठारह से पचास वर्ष। क्यों? क्योंकि ये तो मरना है, ऐसे तो मरना ही है मेरे भाई। मतलब एक्सीडेंट से तो मृत्यु होने के उन्होंने अठारह से सत्तर रख दी, क्योंकि एक्सीडेंट से होने की उम्मीद सबकी थोड़ी है, लेकिन ऐसे तो सबको जाना है, आज नहीं तो कल तो जाना है। तो अठारह से पचास वर्ष तक का व्यक्ति यहां पर एलिजिबल है और जो कि एक्सीडेंट के बिना नेचुरल कारणों से जा रहा है, उसके लिए प्रीमियम पे करना तीन सौ तीस रुपए। तो अठारह से पचास तीन सौ तीस रुपए प्रीमियम और दो लाख रुपए का डेथ पर यहां पर क्लेम मिल जाएगा परिवार को। इस योजना में एक्सीडेंटल डेथ पे दो लाख रुपए हैं और परमानेंट डिसेबिलिटी पे दोस्त एक लाख रुपए मिलेंगे प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के तहत।
ठीक है, अब लास्ट योजना देख लो, उसके बाद फिर टाटा और बाय बाय। ठीक है, उन्नीस सौ अठानवे में इस योजना को इंडियन बैंक्स के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था। केसीसी, तुम लोगों को पता है किसानों को यार लोन लेने के लिए कितने चक्कर काटने पड़ते हैं, उनके लिए केसीसी योजना लिया, किसान क्रेडिट कार्ड योजना लिया। इसके माध्यम से ऋण उन्हें सस्ती दर पर आसानी से मिल जाता है। इसको जिस कमेटी की रिकमेंडेशन पे लाया गया था उस कमेटी का नाम है आरबी गुप्ता कमेटी, और नाबार्ड के नाबार्ड ने इसको प्रिपेयर किया था। इस मॉडल को नाबार्ड ने प्रिपेयर किया था और आरबी गुप्ता कमेटी के रिकमेंडेशन पे लाए थे। इसमें कौन कौन से जो इंस्टीट्यूशन पार्टिसिपेट करते हैं, commercial bank, public sector bank, private sector bank, foreign bank in India, RRBs, state cooperative bank and small finance bank. ये जितने भी बैंक जो लोन प्रोवाइड करते हैं वो सारे के सारे इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। ये रहा overall session. I hope so तुम लोग सेटिस्फाइड रहे होगे। Current affairs आज का done, weekly MCQ done, question bank done, और मेरे दोस्त ये अपना seven ten days ten class series complete. कल चार से लेके आठ बजे तक पेड क्लास चलेगी, उसमें सितंबर कंप्लीट करूंगा, उसमें अक्टूबर कंप्लीट करूंगा, आत्मनिर्भर भारत कंप्लीट करूंगा, बजट कंप्लीट करूंगा, नोबेल प्राइज कंप्लीट करूंगा। ये सारा का सारा कंप्लीट हो जाएगा कल तुम्हारा चार आठ। तो तुम्हारे पास आराम से कल का पूरा दिन बचेगा और मेरे दोस्त तुम्हारे पास पूरी की पूरी यहां पर तीस तारीख मिलेगी रिवाइज करने के लिए। गुड बाय, टेक केयर। कुछ भी परचेज करना हो अपने भाई का कोड लगा देना Y one six eight, maximum discount मिल जाएगा। टेक केयर दोस्तों, अच्छे से रात्रि में सोना, ठीक है, सुबह सात बजे भी तो उठना है। Take care, bye bye, hasta la vista, खुश रहो।